नमस्ते मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगी आप लोग बहुत अच्छे होंगे, हम लोग भी अच्छे हैं। स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल स्वाति भक्ति एंड ब्लॉग में। आप सभी से वीडियो शुरू करने से पहले निवेदन करना चाहूँगी कि हमारे वीडियो को आज बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। साथ ही साथ आप जो भी हमारा वीडियो देख रहे हैं, अपना अपना राशि हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैं राशि के अनुसार बताऊंगी कि आपका सावन कैसा रहेगा, आपके सावन की पूजा विधि क्या रहेगी। यानी कि कल है हरियाली अमावस्या 17 जुलाई को आप सभी के लिए कैसा रहेगा, क्या उपाय करने से घर में सुख शांति धन दौलत आएगी, इसलिए प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ दोस्तों, कहा जाता है कि सावन का हरियाली अमावस्या बहुत ही ज़्यादा खास होता है। इस दिन नियम से पूजा पाठ करने से आपकी जो भी मनोकामना है वह ज़रूर पूरी होती है। हरियाली अमावस्या के दिन आप सभी को बरगद, पीपल, तुलसी इन सभी चीज़ों का पूजा करना चाहिए। खास तौर पे आप सभी को पीपल का पूजा करना ही करना चाहिए। अगर आप सुबह में पीपल का पूजा करती हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप शाम को कम से कम पीपल में दिया जरूर दिखाइएगा। दोस्तों, सावन का हरियाली अमावस्या छह राशियों के लिए देखा जा रहा है कि बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है, परंतु उन्हें मात्र एक ऐसा उपाय करना है जिससे कि उनकी जो भी समस्या है वह दूर हो और घर में सुख शांति का आगमन हो। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि कौन है वह छह राशि जिसके लिए इस बार का सावन बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। पहला राशि है जिनके लिए अमावस्या बहुत ही ज़्यादा शुभ है, वह है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लिए कल का दिन यानी कि अमावस्या का दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। आप सभी को अगर अपनी मन की मनोकामना को पूरी करनी है तो आप सभी को बस एक उपाय करना है। कल जब आप शिवजी को यानी कि पूजा पाठ में शिवजी को एक रुपये का सिक्का जरूर चढ़ाइएगा। पूजा पाठ हो जाने के बाद उस सिक्का को उठा करके आप अपने पैसे वाले स्थान पे रख लीजिएगा। यानी कि अगर आप शाम में पीपल के पेड़ में या किसी भी पेड़ में आप हरियाली अमावस्या को दिया बाती कर रही हैं, उसके बाद आपको वह एक रुपये का सिक्का उठा करके अपने पैसे वाले स्थान पे रख देना है, आपका कल्याण होगा।
दूसरा राशि है तुला राशि। तुला राशि के लिए भी सावन का हरियाली अमावस्या बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। तुला राशि को करना यह है कि कल शाम को पीपल के पेड़ में एक तिल का तेल का दिया जरूर जलाइएगा। ऐसा करने से आपके घर की जो भी समस्या है वह दूर होगी, धन दौलत में कमी है तो वह कमी भी दूर होगी। तीसरा राशि है मकर राशि। मकर राशि के लिए भी सावन का हरियाली अमावस्या बहुत ही ज़्यादा शुभ देखा जा रहा है। मकर राशि के महिलाओं व्यक्तियों को बस एक उपाय करना है कि जब वह शाम को पूजा पाठ कर रहे हैं तो कल अपने घर में कपूर भी जरूर जलाइएगा और पूरे घर में इसका धूप दीप आरती जरूर कीजिएगा। आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा बाहर जाएगी और सकारात्मक ऊर्जा घर आएगी। चौथा राशि है सिंह राशि। सिंह राशि के लिए भी कल का दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। अगर सिंह राशि के व्यक्तियों को भी अपना भाग्य ऊंचा करना है, शुभ करना है, तो कल के दिन वह व्रत अगर रखते हैं, चाहे महिला हो या पुरुष हो, तो व्रत में ध्यान रहे कि शाम को अगर आप संध्या में कुछ भी खाने से पहले कुछ मीठा यानी कि मिश्री खा करके ही कुछ खाइएगा, आपका दिन शुभ होगा और आपकी हरियाली अमावस्या भी शुभ होगी। पांचवा राशि है कन्या राशि। कन्या राशि के लिए भी सावन का हरियाली अमावस्या बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। कन्या राशि को करना यह है कि सुबह उठ कर के पूजा स्थल की साफ सफाई, घर की साफ सफाई करने के बाद अगर वह कल मंदिर जा रही हैं या जा रहे हैं तो मंदिर से आने वक्त घर में आते ही जो आप शिव गुरु को जल चढ़ाई हैं उस जल से पूरे घर में छिड़काव कर दीजिएगा। आपके घर की जो भी वातावरण है वह शुद्ध होगी और जो भी अशुद्ध वातावरण है वह बाहर चली जाएगी। छठा राशि है और अंतिम राशि है धनु राशि। धनु राशि के लिए भी कल का दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। धनु राशि को अगर अपना किस्मत चमकाना है यानी कि कल का दिन शुभ करना है तो उन्हें करना यह है कि कल जब आप अमावस्या यानी कि हरियाली अमावस्या का पूजा पाठ कीजिएगा तो साथ ही साथ कल आप दो घी का दीपक जरूर जलाइएगा। एक आपको अपने घर के मंदिर में रखना है और दूसरा आप अपने तुलसी चौरा पे रख दीजिएगा। ऐसा करने से आपके घर की जो भी समस्या है वह दूर जरूर होगी और धन धन और दौलत की में बरकती होगी। साथ ही साथ दोस्तों, अगर कोई भी राशि छूट गया हो, जिस राशि का नाम मैं नहीं ली हूँ, आप मुझे एक बार कमेंट कीजिए, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी कि आपके राशि के अनुसार कल का दिन आपका कैसा रहेगा।
दोस्तों, सावन का हरियाली अमावस्या, वैसे तो हर साल हरियाली अमावस्या आता है, लेकिन यह सावन का हरियाली अमावस्या है तो यह बहुत ही ज़्यादा खास और शुभ है। इस दिन अगर हर एक घर में तिल का तेल का दीपक जलेगा तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। कहा जाता है दोस्तों कि हरियाली अमावस्या के दिन पीपल का पूजा नियम से करना चाहिए, क्योंकि आपको नाम से ही पता चल रहा है हरियाली यानी कि हरी भरी। आप जितने कल हरी भरी पौधे का पूजा करती हैं या जल देती हैं, जैसे कि आपके घर में आम का, अमरूद का, किसी भी तरह का पेड़ हो, तो कल आप उसमें जल जरूर दीजिएगा। कहा जाता है दोस्तों कि हरियाली अमावस्या के दिन अगर आप पीपल में या किसी भी पेड़ पौधा में जल देती हैं तो इससे अगर आपके ऊपर पितृ दोष है, यानी कि कोई बुजुर्ग होते हैं जिनका देहांत हो जाता है और उसका कोई दोस्त आपके घर में रह जाता है, तो वह ज़रूर दूर होगा। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप कल तिल का तेल का दिया जला रही हैं तो ध्यान रहे यह दिया आप शाम को ज़रूर जलाइएगा, क्योंकि जितना आपको फ़ायदा शाम के दिया से होने वाला है, शाम के दिया से आपके घर में फ़ायदा होने वाला है, उतना सुबह का होता है, लेकिन रात्रि को यह उपाय बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। साथ ही साथ दोस्तों, हरियाली अमावस्या के दिन बहुत सारे लोगों का व्रत भी रहेगा, यानी कि कल सोमवार का भी दिन है, सावन का दूसरा सोमवार का दिन है। अगर आपको पूजा का शुभ मुहूर्त नहीं पता है, पूजा की विधि नहीं पता है, तो आप हमें एक बार कमेंट कीजिएगा, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। तो कल दोस्तों अगर आपका व्रत है, आप पूजा पाठ घर में कर रही हैं, बाहर में भी जाके करती हैं, यानी कि मंदिर में, तो मंदिर में भी दोस्तों अक्सर देखा गया है कि पीपल और बरगद का पेड़ एक साथ होता है। तो कल आप पीपल का भी पूजा बहुत ही अच्छा से कीजिएगा, जैसे कि आप तुलसी माँ का पूजा करती हैं वैसे ही आपको कल पीपल का भी पूजा करना है। साथ ही साथ दोस्तों, घी का अगर आप दिया जलाना चाहती हैं तो जलाइएगा, तिल का, सरसों, जो भी आपको दिया जलाना है आप सुबह में जलाइएगा, लेकिन शाम को संध्या में तिल का दिया जरूर जलाइएगा, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा होने वाला है। दोस्तों, सावन में बहुत सारी महिलाओं को पता नहीं रहता है कि किस दिन बाल धोना चाहिए और किस दिन नहीं धोना चाहिए। किसी दिन वह अशुभ दिन के दिन बाल धो लेती हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा ख़राब बात है। अगर आपको जानना है कि आपके राशि के अनुसार किस दिन आपको बाल नहीं धोना चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकती हैं, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको किसी भी तरह का पूजा पाठ से रिलेटेड वीडियो जानना है, तिथि जानना है, उपाय जानना है, तो आप हमें कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, मैं आपको जवाब ज़रूर दूंगी। इसी तरीक़ा से मैं आप हर आप सभी के लिए हर रोज़ एक वीडियो लेकर के आती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।